पीकू ने लिखा है कि प्रणाम गुरुदेव आपने कहा था बोध एक गहरी समझ है फिर हमें बेचैनी क्यूं पकड़ती है सच को देख पाते हैं जैसे एक परदे के पीछे से वो परदा क्या है और अपने जीवन से परदा कैसे हटता है परदे में रहने दो परदा ना उठाओ है परदा तो परदे से कोई परिशानी नहीं है बोध एक गहरी समझ है वो तो हई है न उसमें तो कोई कंफ्यूजन है नहीं वो बात तो समझ ली तुमने और वही बात फिर तुमने पूछी कि बेचैनी क्यों पकरती है बेचैनी शुब है बेचैनी जीवन है अगर बेचैनी नहीं होगी तो जीवन भी तो नहीं होगा बिप्ति के भीतर कभी जीवन की सामाने चीजों के लिए बेचैनी होती है और फिर जीवन की स्रेस्ट चीजों के लिए बेचैनी होती है तो बोध के लिए भी एक बेचैनी होती है उस बेचैनी पर ही तो यह सब यात्रा यह सब कारे ब्यापार होता है तो उसलिए वो तो बिलकुल ठीक है बेचेनी क्यों पकड़ती है है अच्छी है ना बेचेनी न पकड़ने का मतलब इंसान मुर्दा हो गया डेड हो गया किछ पकड़ता हुआ नहीं उसको बिलकुल मुर्दे जैसा हो गया जिन्दा लोगों को तमाम चीज़ें पकड़ती है उनमें से एक बेचैनी भी है सामने चीज़ें दिखती है पर्दे के पीछे से अब तुमने का पर्दे के पीछे से तो ये तो बहुत बड़ी बात है ना ये तो बहुत बड़ा मुकाम है कि पर्दे के पीछे से भी तो कुछ दिख रहा है तुमको इतना तो दिख रहा है कि पर्दे के पीछे कुछ है कई लोगों तो पर्दा भी नहीं दिख रहा उनकी बेचैनी तुम समझो उनकी बेचैनी समझो कि जिनको भी पर्दा भी नहीं दिख रहा उनको तो पर्दा भी दिखने लगा है, कितना बड़ा सफर हो गया, पर्दा दिख रहा है, इसका मतलब घर के गेट के अंदर आ गए, और अब उस जगे भी तुम आ गए, जहां पर पर्दा है, अगर कल्पना करो एक घर की तो, पर्दे के पीछे क्या है, किसी का प्रेतम होत होता है, किसी का कुछ होता है, यहां पर तुम बोध की बात कर रहे हो, तो यह जो करटन है, यानि कि यह जो seeing through some hindrance, or seeing through some illusion, but ability to see, देखने की छमता वो है, जब देखने की छमता आ जाती है बोध की, चाहें वो थोड़ी धूमिल ही हो, उसको ही हम कहते हैं, पर्दे के पीछे से देखना, लेकिन यह तो बहुत बड़ी बात है, इतना मुकाम का आ जाना, इस बात पर तो तुमको party करनी चाहिए, कि तुमको पर्दा दिख गया है, that's great, और फिर तो पर्दा कब हटेगा, कोई नहीं जानता, कभी भी हट सकता है, तो आख कान खोल कर चौकनने अलाट बैठे रहो, जैसे कभी कोई magic show या कुछ ऐसा show देखने गए हो ना, तो पर्द कर रहे होते हैं, जैसे ही पर्दा अचाना कुटता है, अपने टाइम से सारा वाता बरण बदल जाता है, तो इस show में बिल्कु टाइम तै नहीं होता है, कि किस टाइम पर पर्दा हटेगा, तो जो देखने वाला है, उसको बहुत अलर्ट, बहुत चोकनना और बहुत जाग रुख बने रहना पड़ता है, तो अबके तुमारे इस मुकाम पर अस्तित और जीवन तुम से ये मांग करता है, पिकु बाबु कि बिल्कुल चोकनने बने रहो, जाने का पर्दा हट जाए? खलओर कि वीवना रिया उलए हे जाए, जाने रपके तूमारे अजिए, ये ख stripes भीकार से क tampSp któ nod कि मुक चिलो representing तुमे नहीं को को protesters वाले उपके अबोड़के देखते हैं, तो अहेँां को अगिक। प्राइब टूर जूराई बारा बार प्राइब टूराः आर दोई।